तो दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Bharti Tech Channel पर। मैं हूं आपका अपना दोस्त अजय कुमार भारती। तो आज का ये वीडियो बेसिकली यूट्यूबर्स के लिए है, जो लोग नए क्रिएटर्स हैं या फिर जिनको Tag You application के बारे में जानकारी नहीं है, तो उनके लिए यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी सारी नॉलेज की चीज़ें देखने को मिलेंगी। और अगर आप वीडियो पूरा वॉच करते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती हैं और बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप इसका फ़ायदा पा सकते हैं। अगर आपके पास कम सब्सक्राइबर हैं, ठीक है, आपके पास हंड्रेड सब्सक्राइबर अभी कंप्लीट नहीं हुए हैं या फिर आपका अभी वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं हुआ है, तब भी आप इसे डाउनलोड करें। और अगर आप इससे ज़्यादा सब्सक्राइबर आपके पास हैं तब भी आप इसे डाउनलोड करें, ठीक है। तो बेसिकली Tag You application जो है ये कैसे काम करता है, इसमें क्या-क्या सेटिंग्स होती हैं, इसका प्रोसेस क्या होता है, इसमें काम क्या होता है, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको समझाने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए जानते हैं कि इससे हम लोग डाउनलोड कैसे करेंगे। डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे आना होता है। यहाँ पर आपको टाइप करना है Tag You, क्योंकि मैंने यहाँ पर ये टाइप करके रखा हुआ है, तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। चूँकि मैंने डाउनलोड करके रखा है तो सिंपली मैं इसे ओपन कर लेता हूँ और इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और वहाँ पर मैंने, अ, इसको ओपन किया है, ठीक है। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाता है। अब यहाँ पर लिखा हुआ है सजेस्ट कीवर्ड, ठीक है। इससे क्या होता है कि अगर आप कोई टाइटल डालते हैं, ठीक है, तो उस टाइटल से रिलेटेड जो भी टैग्स होते हैं वो आपके सामने आ जाते हैं। तो मैं यहाँ पर कोई टाइटल डाल के देखता हूँ, तो मैं सिंपली यूट्यूब टाइप करता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर यूट्यूब टाइप करता हूँ और इसे चेक करता हूँ कि इससे रिलेटेड कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टैग्स आ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे टैग्स देखने को मिल रहे हैं और इसे आप चाहें तो यहाँ पर जाके इसे कॉपी भी कर सकते हैं, ठीक है। कॉपी करने के बाद आप किसी वीडियोस में या कहीं पर भी इसे पेस्ट आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी बात हो गई। सेकेंड हम बात कर लेते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट वो है गेट टैग्स फ्रॉम URL, ठीक है। अगर आपको लगता है कि किसी वीडियो में, आ, टैग्स कौन-कौन से हैं जिसका वीडियो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है, वो सर्च करने पर टॉप पे आ रहा है, तो उसका टैग्स आप वॉच कर सकते हैं, देख सकते हैं कि क्या टैग्स उन्होंने लगाया था। तो चलिए मैं लाइव एक करके दिखाता हूँ आपको। यूट्यूब पर जाता हूँ और यहाँ से मैं सिंपली, अ, कोई एक वीडियो चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है, जो वीडियो काफ़ी ज़्यादा चली होती है। तो यहाँ पर मैं, अ, सिंपली, अ, यह वीडियो टाइप करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर जो व्यूज़ हैं वो लगभग डेढ़ मिलियन के आसपास आए हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं इनका, अ, जो वीडियो में जाता हूँ और यहाँ पर शेयर वाले ऑप्शन पर जाने के बाद इनका जो URL है उसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद आपको फिर से आ जाना है अपने Tag You application पे। यहाँ पर आपको इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको फिर से चेक वाले पे जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वीडियो था, वीडियो का टाइटल था type Hindi with English fast keyboard shortcut for changing font increase your typing speed. तो यहाँ पर इन्होंने इतने सारे टैग्स को एंटर किया था, ठीक है।
अगर आप चाहें तो इनके टैग्स को कॉपी भी कर सकते हैं और कॉपी करके आप इसे कहीं पर यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर इनके टैग्स को पेस्ट करके भी दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जाता हूँ और इनके टैग्स को आपको कॉपी करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने दिखाया कि इनके टैग्स को आप कॉपी कैसे करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रकार के जो भी टैग्स हैं उनको आसानी से कॉपी कर सकते हैं और उनका इस्तेमाल आप अपनी इच्छा के अनुसार जहाँ चाहें वहाँ पर कर सकते हैं। तो बेसिकली इसमें दो ही सबसे इम्पॉर्टेंट था। थर्ड क्या था कि यहाँ पर एक लिखा है फाइंड कंपटीटर, ठीक है। इस पर आप जाके जैसे मान लेते हैं कि आपका कोई चैनल है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड यानी कि उस वीडियो पर मान लेते हैं उस चैनल पर आपने कोई वीडियो क्रिएट किया तो उसका टाइटल मान लेते हैं आपका था रिचार्ज फॉर यू, ठीक है। मैं ये टाइटल डाल देता हूँ सिंपली फॉर यू, ये टाइटल यहाँ पर मैंने एंटर किया। अब इस पर मैं चेक करता हूँ कि और कितने वीडियो इस नाम से यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक वीडियो आ चुका है और उस पर जो टैग्स है ये शो कर रहा है, ठीक है। और स्क्रॉल करके दूसरा देखेंगे तो ये वीडियो है और उस पर ये सारे टैग्स लगे हुए थे। ये कंपटीटर हैं और ये ये कंपटीटर हैं, यानी कि वो वीडियो शो कर रहा है। एक और कंपटीटर यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरा सर्च कर सकते हैं कि आ, आ, किस वीडियो पर कितने कंपटीटर आपको मिल रहे हैं, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन में ये सारी खूबियाँ काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कीजिए क्योंकि इससे बेटर एप्लीकेशन आपको शायद ही देखने को मिल जाए, क्योंकि इसमें जो सेटिंग्स हैं, जो तरीके हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, इसमें जो भी चीज़ें आपको मैंने बताई वो नॉलेजेबल लगी हैं, तब आप इसे लाइक कर दीजिए। और अभी भी जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि नॉलेजेबल वीडियो है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तब आप इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.